नमस्कार, आप देख रहे हैं CHAKRAVYUH और CHAKRAVYUH में आज मेरे साथ हैं स्पीकर KAWAR PAL गुज्जर। आपका स्वागत है गुज्जर साहब।
Thank you.
सबसे पहले तो मैं यही जानना चाहूंगी कि बतौर स्पीकर जो आप अपना कार्यकाल देखते हैं उसे किस नज़र से आंकेंगे?
देखिए, अपने कार्यकाल को अपने आप आंकना, उसके बारे में अपनी तो कोई मैं नहीं समझता कि दो जो हम काम कर रहे हैं उसके बारे में नज़रिया तो दूसरे लोगों का है, तो विपक्ष उसके बारे में अपनी राय दे या दूसरी पार्टी है वो राय दे।
हाँ, लेकिन आपने जब ये आपने जब ये जिम्मेदारी संभाली, आपको ये जिम्मेदारी दी गई, तो आपकी कुछ तो प्रायोरिटीज रही होंगी कि बतौर स्पी- अ, स्पीकर आप क्या करना चाह रहे हैं या करेंगे।
देखिए, हमारी तो एक ही है कि हाउस ठीक से चले, और जिस प्रकार से मेरी इस पद पे मुझे चुना गया उसमें लग सभी का सपोर्ट मुझे था।
हाँ। हाँ। हाँ।
जहाँ सत्ता पक्ष ने मेरा नाम रखा, वहीं विपक्ष ने और दूसरा कांग्रेस ने, सब लोगों ने उसकी सपोर्ट की थी।
हम्म।
और ऐसे में मेरी भी जिम्मेदारी है, जिस निष्पक्ष भाव से उन सबने काम किया, मेरी भी जिम्मेदारी है कि मैं भी बिल्कुल निष्पक्ष रह के हाउस को ठीक तरीके से चलाऊं और सब लोगों को मौका मिलना चाहिए। अब इसमें मेरा प्रयास तो ईमानदारी के साथ ही रहा है कि वो ठीक से चले और मैं सबको टाइम दूं, लेकिन फिर भी मैं समझता हूं कि मैं जो सोचता हूं जरूरी नहीं वही सही है। वो विपक्ष के लोग बता सकते हैं कि स्पीकर का रवैया क्या है, या कांग्रेस पार्टी जो बड़ी पार्टी है वो भी विपक्ष के बाद तीसरे नंबर की पार्टी वही है, तो वो बता सकती है कि किस प्रकार का मेरे बारे में जो आकलन है सही तो उनका आकलन होगा ना जो वो लोग कहेंगे।
हाँ। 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 लेकिन हाउस को आप, आपने कहा कि आपकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है कि आप हाउस की प्रोसीडिंग्स को सही ढंग से चला सकें। आपको लग रहा है कि अ, इस बार जो भी हाउस की प्रोसीड-, प्रोसीडिंग्स रही वो ठीक ढंग से चल पाई, या फिर जो आप चाहते हैं वैसा अभी तक नहीं हो पाया है, या विपक्ष ने उस, उस हिसाब से ज़्यादा कोऑपरेट नहीं किया?
नहीं नहीं नहीं, अभी तक देखिए मुझे सबने कोऑपरेट किया है, विपक्ष ने भी कोऑपरेट किया है, कांग्रेस ने भी कोऑपरेट किया है, और मैं अभी तो पूरा सेटिस्फाई हूँ जिस प्रकार से हाउस चल रहा है।
हम्म।
अभी तक बहुत अच्छे तरीके से हाउस चल रहा है और बहुत ही अच्छी बातें निकल के आ रही हैं।
हम्म।
कॉल अटेंशन मोशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दे ऐसे निकल के आते हैं कि जो बहुत ज़रूरी है प्रदेश के लिए और बहुत अच्छे तरीके से रखे गए हैं। और सत्ता पक्ष ने भी मैं समझता हूँ कि उसमें अपना पूरा, उसमें कोई इस प्रकार का नहीं रहा कि कोई विरोध का नहीं, उन्होंने भी मतलब एक सहयोग का के होना चाहिए ऐसा।
हम्म। अच्छा, आप, आपने खुद कहा कि इस पद की एक गरिमा है और उस गरिमा को बरकरार रखना बेहद ज़रूरी है। पूर्व स्पीकर हम कुलदीप शर्मा की बात करें तो काफ़ी, अ, विवादों में भी रहे हैं कुलदीप शर्मा हमें हमेशा, और ये कहा गया कि वो, वो पार्टी लाइन से बाहर निक-, निकलकर स्पीकर की भूमिका को नहीं अच्छे ढंग से निभा पाए, और खुद उन्होंने भी कई बार ये कहा कि मैं पार्टी रिप्रेजेंटेटिव हूँ और मैं इस बात से इनकार बिल्कुल नहीं कर सकता। आप इस बात को किस तरह से देखेंगे?
देखिए, जहाँ सबसे मजबूत लोकतंत्र है दुनिया का, सबसे मतलब इस काल का सबसे पुराना लोकतंत्र इंग्लैंड है। तो इंग्लैंड में जो परंपरा है वो परंपरा तो यहाँ नहीं है कि जब स्पीकर बनता है तो वो अपनी पार्टी से इस्तीफा दे दे, या ऐसा तो कुछ है नहीं यहाँ। लेकिन फिर भी एक एक परंपरा रही है कि वो थोड़ा सा पार्टी लाइन से ऊपर उठ के बातचीत करें।
बात करें। हम्म।
हमारा प्रयास रहता है कि हम पार्टी लाइन से ऊपर उठ के बातचीत करें, लेकिन क्योंकि लगातार 25 साल से जो काम कर रहे हैं, पार्टी के साथ काम कर रहे हैं, तो उसमें कई बार पत्रकार कुछ ऐसे सवाल पूछ लेते हैं तो फिर हम उसका जवाब उसी तरीके से दे देते हैं पार्टी के हिसाब से। लेकिन फिर बाद में ये लगता है कि शायद हमने शायद उचित नहीं किया।
नहीं नहीं नहीं, बात बात सिर्फ पत्रकारों के सवालों और जवाबों की नहीं है आपकी या उनकी। बात यह है कि उन पे इल्ज़ाम और विवादों में वो इसलिए भी रहे कि प्रोसीडिंग्स में भी हमेशा विपक्ष ने कहा कि उन्हें बोलने का मौका ही नहीं दिया गया, वो हमेशा कांग्रेस का ही पक्ष लेते रहे। तो इस तरह की जो बातें हैं, और हमेशा कुलदीप शर्मा ने कहा भी कि कोई कुछ भी कहे, अगर स्पीकर मैं अपनी जगह हूँ लेकिन पार्टी मेरी अपनी जगह है। आप क्या कहेंगे, ये डिफिकल्ट हो जाता है रोल निभाना?
नहीं, इस प्रकार के जो आरोप हैं वो बार बार हाउस में भी लगते रहते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि मुझे इस पे कोई टिप्पणी करना उचित नहीं लगता मुझे, क्योंकि वो स्पीकर
हम्म। इसलिए क्योंकि आज आप उस जगह बैठे हैं और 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 अंगारों भरी कुर्सी है तो मुश्किल है थोड़ा कुछ कहना, इसलिए आप टिप्पणी नहीं करना चाहते।
हाँ, नहीं नहीं, ठीक ठीक, मैं उस पर टिप्पणी नहीं करता, लेकिन मैं इसके लिए मेरा प्रयास रहेगा कि मैं ऐसा ना करूं।
कितना एहतियात बरतना ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि आपने कहा 25 साल से ज़्यादा पार्टी से जुड़े होते हैं, स्पीकर की एक अपनी गरिमा है, उसके बीच का जो बैलेंस करना, हाउस में भी विपक्ष कुछ और चाहता है, कई बार वॉकआउट होते हैं, हॉट डिबेट्स हो जाती हैं, पार्टी से जुड़ाव भी कुछ और कई बार हावी दिमाग पे हो जाता है, तो उसे बैलेंस कैसे कर पाते हैं या नहीं हो पाता कभी?
नहीं नहीं, अगर ईमानदारी के साथ प्रयास किया जाए तो मुझे लगता है कि सफलता मिल जाती है। और इसके लिए मैं माने मुख्यमंत्री जी का भी आभारी हूँ कि वो भी मतलब इस प्रकार से कोई उसमें बहुत उदार दिल से बात करते हैं। वो वो चाहते हैं कि अभी नहीं, देखिए,
नहीं, वो तो वो तो करते हैं, विपक्ष तो नहीं करता, विपक्ष तो नहीं करता।
नहीं, वो काफ़ी उदार होते हैं। अगर विपक्ष भी कोई बात उठाना चाहता है और उनको लगता है कि प्रदेश के हित में भी इसमें हो सकता है या इससे माहौल ठीक रह सकता है, तो मुख्यमंत्री जी भी उसमें सहयोग हमारा करते हैं पूरा, ऐसी कोई बात नहीं है।
हम्म।
और ईमानदारी के साथ अगर व्यवहार किया जाए तो मुझे लगता है कि इन सबको टैकल किया जा सकता है। और अभी तक तो टैकल कर रहे हैं, लेकिन आगे आने वाले टाइम में देखते हैं क्या होता है।
अभी तो आगाज है, अभी तो आगाज है, वही मैंने कहा, अभी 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 तो बहुत अब कम वक्त हुआ है, अभी तो सिर्फ शुरुआत ही है, अभी तो लंबा सफर है जो तय करना है।
अभी शुरुआत है, अभी शुरुआत मैं मानता हूँ।
तो ऐसे पल और ऐसे मोमेंट्स और ऐसा वक्त तो आएगा जब आपको हो सकता है कि बैलेंस रखना मुश्किल हो जाए, फिर वही कुलदीप शर्मा वाली बातें याद आ जाएंगी। क्या ऐसा आपको लगता है कि डिफिकल्ट होगा या आप इतने स्ट्रांग डिसीजन ले पाएंगे कि नहीं, मुझे अपनी पार्टी को अलग रखना है और स्पीकर को बतौर स्पीकर मुझे अलग फैसला लेना है?
नहीं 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 नहीं, देखिए, स्पीकर की जो जिम्मेदारी है उसको मैं ईमानदारी के साथ निभाऊंगा, ये फाइनल है। अगर कोई भी बात ऐसी भी उठती है जहां सरकार के लिए भी थोड़ी मुश्किल होती है तो सरकार की जिम्मेदारी है कि सरकार उसका जवाब दे। अगर विपक्ष के पास कोई ऐसी बात है वो अपनी बात को रखे और सरकार जिम्मेदारी, लेकिन माहौल को ठीक रखे, माहौल खराब ना करे हाउस का।
हम्म। पहले ये अ, लगते रहे हैं आरोप कुलदीप शर्मा जब स्पीकर थे, एक बार फिर उस पर आना चाहूंगी कि ये विपक्ष को बोलने ही नहीं देते, विपक्ष को मौका ही नहीं लगता और फिर विपक्ष कहता था हम तो वॉकआउट कर जाते थे। क्या कहेंगे आप कि अब विपक्ष को पूरा मौका बोलने का दिया जा रहा है या फिर बार-बार विपक्ष का हंगामा करना, वॉकआउट करना कोई हल नहीं होता इन चीजों का?
देखिए, अभी तक मैं ये कहूँगा पूरा नहीं बल्कि ज़्यादा समय दे रहे हैं।
हम्म।
अभी तक सत्ता पक्ष और विपक्ष, विपक्ष 60% टाइम विपक्ष को मिल रहा है, 40% सत्ता पक्ष को मिल रहा है। अभी तक टाइम हम उनको ज़्यादा दे रहे हैं बोलने का। इसमें कोई हमने किसी के साथ कोई पक्षपात किसी के साथ नहीं किया। हम ईमानदारी के साथ पूरा उनको मौका देते हैं कि वो बात रखें। और मुख्यमंत्री जी भी ने भी ये बात कही है कि भाई अगर कोई रचनात्मक सुझाव विपक्ष के पास है तो रखे, वो खाली रखे नहीं, हम उसको मानेंगे।
हम्म।
तो ऐसा अभी तक तो ईश्वर की कृपा से अच्छा माहौल है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आगे आने वाले टाइम में भी अच्छा ही रहेगा।
हम्म। अच्छा, बार बार देखिए हाउस की प्रोसीडिंग्स जब होती हैं, पूरा प्रदेश उसे देखता है, विधानसभा का जब सेशन होता है, लोग कई उम्मीद लगाकर बैठे होते हैं कि शायद कुछ उनके मसले उठाए जाएं, शायद उनका कुछ हल निकले, लेकिन हंगामा होना, हंगामे के बीच में वॉकआउट कर जाना, क्या आप इस बात को किस तरह से देखेंगे? और बेनतीजा होके एडजर्न हो जाना, ये कहाँ तक सही है चीजें?
देखिए, कुछ तो विवाद होते भी हैं और कुछ बनाए भी जाते हैं कई बार, इसलिए भी मैं समझता हूँ, अब आप कहेंगे कि हमारे ऊपर ही आरोप लगाया, तो कई बार खबर ही इसलिए बनती है कि वॉकआउट करो या हंगामा करो। बिना हंगामे और बिना वॉकआउट के खबर नहीं बनती। तो विपक्ष भी चाहता है कि खबर तो बननी चाहिए।
बने हम्म।
तो मेरा तो आपको सुझाव है कि जो रचनात्मक बात हाउस में रखी जाती है, अगर आप उसको ज़्यादा जोर दे के जनता तक पहुंचाएंगे तो मेरे ख्याल से फिर मेंबर बजाय हंगामा करने की तैयारी करके आएंगे अच्छी कि किस प्रकार से कोई बात रखनी है।
हम्म। हम्म।
तो इसमें इसका भी एक बड़ा, मीडिया का भी बहुत बड़ा रोल होता है, क्योंकि लोग चाहते हैं कि हम दिखने चाहिए लोगों में, हमने कोई ऐसा काम किया है जिससे जनता को पता चले कि हमने वहाँ कोई किया। और मीडिया आज की तारीख में देखिए जो हंगामा होता है उसको दिखाता है ज़्यादा। रचनात्मक कोई भी बात अगर विधानसभा में उठती है तो मैं समझता हूँ कि उसको कोई खबर भी नहीं बनती ज़्यादातर खबर नहीं बनती, बहुत कम बनती है।
हम्म, तो आपको लगता है कि ये एक इस तरह की मानसिकता डेवलप हो गई?
हाँ, इस तरीके की एक।
लेकिन राजनीति के अपशब्दों का जो मयार इतना चल रहा है, जो इतना गिरता जा रहा है, विधानसभा में भी हमने कई बार देखा कि इस तरह के अपशब्दों का इस्तेमाल हुआ, उसके बारे में आप क्या कहेंगे? क्या वहाँ नेताओं को अपनी भाषा पर संयम रखने की जरूरत नहीं है?
देखिए मैं
अगर आप हाउस में बैठे उसकी गरिमा को ही आप इस तरह से ताक पर लगा रहे हैं तो मीडिया क्या कर लेगा, जनता क्या कर लेगी?
देखिए मैं पिछली बार 2000 से 2005 तक विधायक रहा हूँ हाउस में, और मैं समझता हूँ उस समय में और आज के हाउस चलाने में मैं नहीं मानता कि इस प्रकार का कोई भी शब्दों का चयन इस प्रकार का है जैसा आप कह रही हैं।
हम्म।
बहुत ही संतुलित शब्द हैं और मेरे ख्याल से बहुत ही कम ऐसे शब्दों का इस्तेमाल हुआ जो हमने कार्रवाई से निकालने पड़े या वो सही नहीं थे जिसकी वजह से हंगामा हुआ।
हम्म।
नहीं तो आमतौर से सभी मेंबर बहुत ही ठीक तरीके से उनका व्यवहार है।
हम्म। हम्म। अच्छा, ओवरऑल अगर मैं बात करूं, अ, कि सेशन कितना लंबा होना चाहिए, इसको लेकर आपका क्या कहना है कि सेशन कितना लंबे सेशंस होने चाहिए, वो, अ, ज़्यादा बेटर रहते हैं कामकाज के लिए या क्या? आपकी अपनी प्रायोरिटीज क्या है?
देखिए, सेशन तो लंबा ही होना चाहिए, क्योंकि जो विधायिका है उसका कार्य है जहां कानून की बारीकियों को देखना है, वहां उसके साथ हाउस में उसका जिम्मेदारी है कि वो अपनी बात को वहां रखे।
हम्म। हम्म।
और अगर आप हाउस चलने ही नहीं देंगे तो फिर विधायिका का कोई अर्थ ही नहीं है।
हम्म।
उसका अर्थ ही क्या है? अगर सारा सिस्टम मंत्रिमंडल नहीं चलाना, सरकार नहीं चलाना, कि मुख्यमंत्री और मंत्री चलाएंगे सारी सरकार और अधिकारी चलाएंगे, तो फिर विधायक का कोई अर्थ नहीं है। आखिर इतना पैसा खर्च किस लिए होता है? और ऐसा नहीं है कि जो लोग मंत्री बन गए हैं केवल उनके पास ही समझ है। विधायक जो हैं वो जनता के बीच में रहते हैं और उनके सुझाव बहुत ही अच्छे होते हैं।
हम्म।
और मैं तो ये भी कहूँगा कि विपक्ष का भी सुझाव सुनना चाहिए, वो भी अच्छे सुझाव देता है कई बार।
लेना चाहिए।
तो अगर वो अच्छे हैं और प्रदेश के हित में है तो मानने भी चाहिए।
हम्म।
इसमें कोई, इसमें कोई छोटा बड़ा नहीं होना इससे मानने से, क्योंकि आखिर सरकार किसके लिए है?
हम्म। हम्म।
सरकार तो जनहित के लिए है, जनता के हित के लिए है।
हम्म।
उसका उद्देश्य एक ही है कि हम अपने प्रदेश को अच्छा प्रदेश बनाएंगे, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सुविधाएं देंगे, उनके दुख दर्द को हम दूर करेंगे। अगर दुख दर्द को दूर करने के लिए, अ, कोई अच्छा सुझाव विपक्ष देता है तो उसको भी मानने में कोई दिक्कत नहीं है। और वो सुझाव तभी आएंगे जब हाउस चलेगा, तो हाउस चलना चाहिए। और अब तक जो पिछली कई साल तक की जो परंपरा ही उससे मैं समझता हूँ कि इस बार अच्छा रहा है।
हम्म।
बजट सेशन भी ज़्यादा चला है और उसके बाद दूसरा जो था उसमें भी 5 सीटिंग पहले जहाँ तक उसमें 3 होती थी, अब की बार 5 हुई।
हम्म।
और अब भी प्रयास है कि अब भी देखेंगे।
हम्म। आपने एक बात बहुत इम्पॉर्टेंट कही कि सारी समझ सिर्फ मंत्रियों और सरकार को या, अ, जो सत्ता में बैठे हैं उनको नहीं होती। विधायक भी इम्पोर्टेंट रोल अदा करते हैं और वो भी बहुत अच्छी बातें कह सकते हैं। उनकी बातें सुनना और उनके साथ तालमेल बना के रखना बेहद ज़रूरी है। क्या आप ऐसा मानते हैं कि जो लोग सत्ता में चले जाते हैं या मंत्री बन जाते हैं फिर वो लोग विधायकों को उतनी तरजीह नहीं दे पाते या उनकी बातें नहीं सुनी जाती, जिससे कि तालमेल में भी कमी आती है और कुछ इम्पोर्टेंट जो बातें हैं वो छूट भी जाती हैं?
देखिए, आम तौर पे हमारे प्रदेश में इस तरीके का एक सिस्टम डेवलप हो चुका है कि ज़्यादातर सत्ता पक्ष के जो विधायक हैं वही मंत्रियों से मिलते हैं, उनकी बात भी सुनी जाती है, सारी बात ठीक है।
सिस्टम डेवलप हो चुका है। हम्म। हम्म।
एक रिवायत ऐसी हो गई है कि जो विपक्ष के लोग हैं वो बहुत ही कम सरकार के मंत्रियों से मिलते हैं या मुख्यमंत्री से मिलते हैं, लेकिन हाउस ऐसा है जहां सब मिलते हैं और अपनी बात रखते हैं और वो तैयारी भी करते हैं इस बात की।
हाँ। हम्म।
और मैं समझता हूँ जितनी जानकारी आदमी का, जितना ज्ञान जनता में रह के प्रैक्टिकल उसको नॉलेज मिलती है, इतना केवल पढ़ने से या सुनने सुनाने से नहीं मिलता। जब वो जनता के बीच में रहता है तो उसको उसके दुख दर्द का वास्तविक पता चलता है, केवल सुनने से या उससे नहीं होता।
हम्म। हम्म।
तो उस जानकारी को वो हाउस में निश्चित तौर से देगा, तो उसका निश्चित तौर से सरकार को बहुत लाभ होगा।
हम्म। हम्म। अ, सरकार की बात कर रहे हैं, एक साल हो गया सरकार के अ, क- अ, म- सत्ता में आए हुए, क्या आंकते हैं आप, क्या कहेंगे एक साल के कामकाज को?
देखिए, मैं तो पूरी तरह से सरकार के कामकाज से सेटिस्फाई हूँ।
हम्म।
सरकार जिस दिशा में चल रही है वो सही दिशा है। जिस प्रकार से एक माहौल पहले बना हुआ था सरकार में कि भाई पक्षपात का माहौल था बना हुआ, कि भाई पक्षपात होता है, एरिया के साथ पक्षपात होता है, वैसे नौकरियों में पक्षपात होता है, लगभग लगभग आज पूरी तरह से समाप्त हो गया है।
हम्म।
आज आप पत्रकार हैं, आपको भी बहुत जानकारी है, आप पब्लिक के बीच में रहते हैं।
हम्म।
मैं समझता हूँ जितने हम रहते हैं आप हमारे से भी ज़्यादा रहते हैं। आपको भी जनता के बीच में से फीडबैक तो मिल ही रहा होगा कि सरकार किसी के साथ कोई पक्षपात नहीं, ना डेवलपमेंट में पक्षपात है, ना ही रोजगार के मामले में कोई पक्षपात, कहीं भी सरकार कोई पक्षपात नहीं कर रही है। तो मैं समझता हूँ एक बहुत बड़ी उपलब्धि है और सरकार जिस ईमानदारी के साथ काम कर रही है वो भी अपने आप में उपलब्धि है।
हम्म।
तो ये जो दो काम भी मैंने अभी आपसे आपको बताए हैं ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। लोगों का विश्वास जीतना बहुत महत्वपूर्ण है।
हम्म।
अगर लोगों को ये विश्वास है कि सरकार मेरी है और सरकार ईमानदार है और ईमानदारी के साथ मेरे साथ व्यवहार किया जाएगा, मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। अगर जनता ये मान ले कि सरकार जो है उसमें मेरे साथ न्याय नहीं होगा तो ये बेहद खतरा है लोकतंत्र के लिए भी और किसी भी देश के लिए।
हम्म।
तो ये विश्वास कायम करना बहुत महत्वपूर्ण है। जो विश्वास लगभग लगभग मैं मानता हूँ कि यहाँ खत्म हो चुका था इस प्रकार का।
हम्म।
आज हर आदमी को इसका विश्वास है, अगर उसके साथ उसको लगता है कि कोई भी बेइंसाफी होगी तो उसका लगता है कि मुख्यमंत्री इंसाफ का ही साथ लेगा, सरकार इंसाफ का ही साथ देगी।
तो आज इस प्रकार का व्यवहार में भी है।
वीरेंद्र सिंह कहते हैं कि सिर्फ सेंट्रलाइज्ड सत्ता नहीं होनी चाहिए, पावर का डिसेंट्रलाइजेशन होना बहुत ज़रूरी है। और आपने भी अभी कुछ-कुछ उसी तरह की बात की जब आपने कहा कि विधायकों की सुननी और एक कोऑर्डिनेशन बना के रखनी बहुत ज़रूरी है पॉजिटिव हर चीज़ के लिए। तो आप भी मानते हैं कि सत्ता का केंद्रीयकरण ना हो के डिसेंट्रलाइजेशन होना बहुत ज़रूरी है?
बिल्कुल ये सही बात है, सरकार का डिसेंट्रलाइजेशन होना बहुत ज़रूरी बात है और वर्तमान जो सरकार है उसमें व्यवहार से इसी प्रकार का है। आज सभी पूरा मंत्रिमंडल, यहाँ आज केवल मुख्यमंत्री सारे निर्णय लेता, बल्कि जितने मंत्री हैं सब मिलके और विधायकों की भी राय बार बार ली जाती है। माननीय मुख्यमंत्री जी विधायकों को बुलाते हैं तो उनसे भी उनकी राय लेते हैं। और जो रचनात्मक काम है, कल भी जिस प्रकार का एक कार्यक्रम आयोजित हुआ है गांव के डेवलपमेंट के लिए, और एक लक्ष्य रखा है कि हर विधायक एक गांव को चुनेगा और उसकी पूरी डेवलपमेंट।
हम्म।
आज तक डेवलपमेंट का अर्थ क्या था? केवल पैसा, कि हम कितना पैसा उस गांव को देंगे वही डेवलपमेंट है। आज मुख्यमंत्री जी ने जो बात रखी वो पैसे की बात नहीं है। उन्होंने कहा कि बारह पॉइंट है, बारह में से सिर्फ एक है जहां पैसे की जरूरत है, ग्यारह पॉइंट ऐसे हैं जो जिनमें पैसे की जरूरत नहीं है। हमारा गांव साफ कैसे रह सकता है, जो लिंग अनुपात है वो ठीक तरीके से कैसे रह सकता है, हमारे गांव में बिजली ठीक कैसे रह सकती है, हमारे बिल पे होते हैं नहीं होते, ठीक टाइम पे सारे काम होते हैं। तो हर प्रकार से हम जागरूक करें कुछ गाँव को। अगर हम ये टारगेट लेके चलते हैं कि मान लीजिए हम पाँच साल में तीन सौ गाँव या चार सौ गाँव ऐसे आदर्श गाँव बनाते हैं जहाँ कोई डिफॉल्टर नहीं है, जहाँ कोई बिजली की चोरी नहीं करता, जहाँ किसी का बिजली का बिल नहीं देना है, इस प्रकार की सारी बातें कहाँ जहाँ जो लिंग अनुपात है उसमें जो गड़बड़ है उस गांव में नहीं है, तो हर दृष्टि से वो गांव स्वच्छ है, हर दृष्टि से अच्छा है वो। तो निश्चित तौर से अगर हम तीन सौ गाँव बनाने में सफल होते हैं तो उनको देखने के बाद पूरे हरियाणा में लोग कहेंगे कि नहीं हमें भी ऐसे ही बनना चाहिए। तो केवल जो डेवलपमेंट का आज तक का नजरिया था वो डेवलपमेंट का नजरिया था केवल पैसा और गलियां, उनकी गलियां ठीक बन गई हैं, उनको हमने पैसा दे दिया, नालियां ठीक बन गई, केवल यही यही नजरिया था कि केवल डेवलपमेंट कि उसमें गलियां पक्की हैं, पानी ठीक है, सब कुछ है। लेकिन एक ऐसा नजरिया कि अच्छे नागरिक बनाना और अपनी जिम्मेदारी अपने आप समझ के लोग काम करें, इस तरफ मैंने मुख्यमंत्री किया।
हम्म। तो अपने, अपने क्षेत्र के लिए, अ, आपने क्या सोचा है? वहाँ पर भी कुछ इस तरह की बातें, अ, कई बार, अ, कुछ ऐसी डिमांड्स होंगी जो बहुत लॉन्ग टाइम पेंडिंग होंगी, उसको लेकर आपकी प्रायोरिटी क्या है?
देखिए, जहाँ तक मेरे इलाके की है कुछ डिमांड जो मैंने रखी थी, माननीय मुख्यमंत्री जी ने सभी को स्वीकार कर लिया। मेरी तहसील जो है वो सबसे बड़ी है हरियाणा में, मेरा ब्लॉक सबसे बड़ा है, उसके लिए उन्होंने दो एक नई तहसील मंजूर की, ब्लॉक मंजूर किया, एक बस स्टैंड था उसको मंजूर किया, बिजली का जो काम था उसके लिए सब स्टेशन बनाना था उसको उन्होंने मंजूर कर दिया, और जितनी सड़कें वगैरह थी उनके लिए उन्होंने किया। और मतलब डेवलपमेंट के काफ़ी काम वहाँ पर चले हुए हैं और अभी तक तो एक ही साल हुआ है, लेकिन आने वाले जल्दी मुझे लगता है कि आने वाले एक साल में वो सारे सारे काम कंप्लीट हो जाएंगे, तो काफ़ी अच्छा माहौल वहाँ पे बनेगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन कुछ खामियां भी हैं, जैसे कल जो प्रोग्राम रखा गया उसमें काफ़ी मतलब वो शिक्षाप्रद एक कार्यक्रम था।
हम्म।
अभी मैंने उसके बारे में सोचा है कि मैं जो गांव जैसे चित्रकूट में उन्होंने नाना देशमुख ने जो प्रोग्राम चलाया गांव के डेवलपमेंट के लिए, और ऐसे ही झारखंड में है दूसरे एक है, जैसे अभी अपना रालेगण सिद्धि जो अन्ना हजारे जी का गांव है, तो मैं कल ही विचार कर रहा था कि उनमें से किसी को हम देख के आएंगे और देखेंगे कि उन्होंने किस प्रकार से डेवलप किया।
हम्म।
तो हम भी प्रयास करेंगे, वैसा तो शायद हम नहीं कर सकते जैसा उन्होंने किया, तो लेकिन कुछ कुछ वैसा करने का प्रयास करेंगे हम भी।
हम्म। अच्छा, ज- अ, विपक्ष की कितनी सशक्त भूमिका का रोल होना चाहिए इम्पोर्टेंट, ये आप देखते हैं बतौर स्पीकर?
नहीं, विपक्ष भी उतना ही महत्वपूर्ण है जितना सत्ता पक्ष है।
हम्म।
बहुत महत्वपूर्ण है विपक्ष, और अगर विपक्ष ना हो तो मैं समझता हूँ सत्ता पक्ष जो है वो बेलगाम हो जाएगा। वो फिर उसको कोई वो जो मर्जी करेगा तो वो उसकी मन मानी वो ठीक नहीं होगा।
चेक एंड बैलेंस नहीं होगा। हम्म। हम्म।
और लोकतंत्र को चलाने के लिए विपक्ष उतना ही महत्वपूर्ण है जितना सत्ता पक्ष है। कोई ना कोई उसके ऊपर रोक होनी चाहिए, तो उसका काम विपक्ष करता है और विपक्ष महत्वपूर्ण है।
तो हरियाणा में मौजूदा विपक्ष को आप किस स्थिति में देखते हैं? उतना सशक्त भूमिका में विपक्ष है या विपक्ष में ही इतना बखराव, अ, बिखराव है कि वो, अ, सत्ता पक्ष को अकाउंटेबल बना ही नहीं सकता?
नहीं, देखिए, विपक्ष ठीक तरीके से अपनी सभी बातें विधानसभा में रख रहा है। मैं समझता हूँ बड़ी मजबूती के साथ उन्होंने सब बातें रखी हैं।
हम्म।
अब आजकल एक ये है कि एक इस प्रकार का माहौल बना हुआ है कि लोकदल कहता है कि भाई कांग्रेस बीजेपी की बी टीम है, सरकार की बी टीम है, और कांग्रेस बाहर ये प्रचार करती है कि लोकदल जो है वो सरकार की बी टीम है।
बी टीम है।
वो केवल पॉलिटिक्स है, मैं समझता हूँ केवल वो राजनीति है, और राजनीतिक लाभ लेने के लिए हर आदमी ये दिखाना चाहता है कि वास्तविक विपक्ष मैं हूँ, लेकिन ऐसा है नहीं।
हम्म। तो यानी विपक्ष अपने होने की, अ, का एहसास कराने के लिए की लड़ाई लड़ रहा है या सरकार को अकाउंटेबल बनाने की भी लड़ाई लड़ रहा है? आप विपक्ष को इस पोजीशन में देखते हैं? प्रदेश में विपक्ष इस पोजीशन में है कि नहीं?
देखिए, विपक्ष देखिए, जब सरकार कोई बड़ी गलती करती है, कोई ऐसा काम सरकार करती है, तब विपक्ष जोरदार तरीके से उसको उठाता है, लोग भी उसकी बात को सुनते हैं। अब आज मुश्किल ये है कि सरकार ने कोई ऐसा गलत काम किया ही नहीं अभी तक। पिछले सरकारों में जिस प्रकार के भ्रष्टाचार हुए तो मुद्दे होते थे और इसलिए सेशन बुलाते और सेशन चलाते हुए डरते थे, या और ऐसी गलतियां होती थी कोई भी। लेकिन आज वर्तमान सरकार के ऊपर इस प्रकार का कोई आरोप नहीं है। हर आदमी ये मानता है कि सरकार ईमानदार है और सही तरीके से सरकार काम कर रही है। लेकिन फिर भी विपक्ष की जिम्मेदारी है कि वो जो भी अगर कहीं छोटी मोटी भी गलती होती है तो उसको उठाए, उठा रहा है।
और विपक्ष की कई बार ऐसी डिमांड रही है कुछ इश्यूज पर कि स्पेशल सेशन बुलाया जाए, उसमें प्रस्ताव रखे जाएं, उसमें बहस हो।
देखिए, अभी तक कोई ऐसा इशू सामने नहीं आया कि जिस पे स्पेशल सेशन बुलाया जाए।
ओके।
अभी तक जितना भी सेशन हुआ है जो हमने अभी तक किए हैं, उसमें जो भी विपक्ष ने कहा है हमने सदन के नेता ने उस बात को माना है। पिछली बार जो तीन दिन का सेशन था, विपक्ष के नेता ने कहा कि पाँच सीटिंग करो तो हमने पाँच, माननीय मुख्यमंत्री जी ने पाँच की रखी, लीडर ऑफ द हाउस.
हम्म, हम्म।
और बजट सेशन में भी आमतौर पे पिछली सरकार में तो सात दिन या आठ दिन से चलता था, उसमें भी चौदह सीटिंग की और ठीक तरीके से चला। और सीटिंग चौदह हुई, लेकिन काम तो मेरे समझता हूँ कि शायद अठारह सीटिंग के बराबर किया, क्योंकि आपको भी पता ही है कई बार तो लोग इसलिए भी नाराज होते हैं कि भैया हाउस तो दो बजे तक चलाना था, लेकिन आपने चार पाँच बजे तक चलाया।
छह बजे तक। चलिए, बेहद शुक्रिया हमारे साथ इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। तो कंवरपाल गुर्जर का कहना है कि अपने पद की गरिमा को बनाने के लिए पूरी कोशिश में वो ये रहेंगे कि पार्टी लाइन से उठकर बतौर स्पीकर वो फैसले जो ज़रूरी हों वो लें। लेते हैं आपसे इजाज़त, नमस्कार।